Hello friends, welcome to our channel crypto with Vishal. Crypto currency में गाइस तीन ऐसे क्वेश्चन हैं जो हर किसी के दिमाग में रहते हैं प्राइस प्रेडिक्शन को लेके। वो ये है कि बिटकॉइन का प्राइस एक लाख डॉलर कब जाएगा, शिबा इनू का प्राइस एक रुपये कब जाएगा, और तीसरा क्वेश्चन जो कि है Dogecoin का प्राइस क्या कभी एक डॉलर जाएगा या नहीं जाएगा, और जाएगा तो कब जाएगा। तो आज के वीडियो में गाइस Dogecoin के बारे में बात करेंगे, क्या Dogecoin की हिस्ट्री रही है और 2023 में यानी कि आने वाले साल में Dogecoin के साथ क्या एक्सपेक्टेशन है, कहां तक प्राइस जा सकता है, ऑल टाइम हाई एक डॉलर जाएगा नहीं जाएगा, उसके बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले तो गाइस चलते हैं एक बार आ, चार्ट में Dogecoin का हालात देखते हैं क्या है। तो करंटली मैं बात करूं तो Dogecoin का जो प्राइस है वो चल रहा है यहाँ पे point zero seven six two, point zero seven six two seven जो है इसका प्राइस चल रहा है। ऑल टाइम हाई के बारे में हम लोग बात करें तो Dogecoin का ऑल टाइम हाई जो है वो है point seven three nine one four, जो कि ये टाइम पे करीब करीब मई के महीने में Dogecoin ने बनाया था। जहां पे करंटली Dogecoin है वहां से उसे ऑल टाइम हाई बनाने के लिए 848% का पंप जो है यहाँ पे करना पड़ेगा, उसके बाद ये यहाँ पे जा सकता है। तो एक बार पहले Dogecoin के बारे में चीज़ें चेक करते हैं, फिर हम लोग प्राइस के बारे में बात करते हैं। तो बहुत इंटरेस्टिंग कोट है ये Dogecoin का। अगर आप देखेंगे तो Dogecoin के फाउंडर थे, उन्होंने 2015 में अपना सारा Dogecoin बेच दिया था क्योंकि उन्हें एक यूज्ड पुरानी होंडा सिविक गाड़ी लेनी थी, इसलिए उन्होंने जो अपने सारे की सारी Dogecoin की होल्डिंग है वो यहाँ पे सेल आउट कर दी। मैं बात कर रहा हूँ बिली मार्कस की। और जब इन्होंने ये करा तो जब ये आर्टिकल छपा था 2021 के बारे में हम बात करते हैं, वो टाइम पे ये चीज़ थी कि अगर वो पूरे का पूरा आज की डेट में होंडा को बाय करना चाहें तो वो बाय कर सकते हैं। जितने का उन्होंने Dogecoin सेल किया था, जितनी अमाउंट, जितनी क्वांटिटी का, उत, उतनी क्वांटिटी अगर उनके पास 2021 में होती तो वो पूरी की पूरी होंडा खरीद लेते हैं यहाँ पे। तो एक ये पुराना Dogecoin के बारे में बात है। तो अगर हम लोग वेबसाइट के बारे में बात करें तो वेबसाइट बहुत सिंपल सी चीज़ बोलती है और वो बोलती है कि open source peer to peer digital currency. Initially Dogecoin first meme coin था जब इसको बनाया गया था। फाउंडर्स ने ऐसी मजे मजे में Dogecoin को बनाया था। यहाँ पे बहुत सारे पीछे आ, पास हिस्ट्री रही है कि जो डॉज की चैरिटी थी उन सब के लिए Dogecoin को बनाया गया था, लेकिन एक मीम कॉइन के तौर पे, एक मजाक के तौर पे Dogecoin को इनिशियल लेवल पे बनाया गया था। आईएनआर में बात करें तो करंट Dogecoin का प्राइस है six point three two rupees, eight इसकी ग्लोबल रैंक है। और अगर आप यहाँ पे सर्कुलेटिंग सप्लाई के बारे में बात करें तो ये करीब 132 बिलियन की यहाँ पे है। बाकी चीज़ें आप अगर यहाँ पे देखना चाहें तो देख सकते हैं। तो ये हमने बात कर ली Dogecoin के बारे में। तो इनिशियली Dogecoin के प्राइस में अगर आप देखेंगे, इनफैक्ट ये वाले लेवल तक, ये जो कि हमारा 2021 है, इससे पहले Dogecoin के प्राइस में कोई ऐसी हलचल जैसी चीज़ हमें दिखाई नहीं दी थी। हल्के फुल्के स्पाइक आए हैं, यहाँ पे आया है एक ये वाला स्पाइक आया है, हल्के फुल्के इधर स्पाइक चलते रहे, पर मेजर जो गेम स्टार्ट हुआ वो स्टार्ट हुआ यहाँ से। तो कोई रीज़न होगा जो ये पंप हुआ। तो ये रीज़न के पीछे की सबसे बड़ी कहानी थी एलन मस्क। एलन मस्क ने <clears throat> कई लोग बोलते हैं कि एलन मस्क ने 2021 से doge के बारे में बोलना शुरू करा, नहीं, एलन मस्क ने फर्स्ट ट्वीट किया था अपना 2019 में सेकेंड अप्रैल को, यहाँ पे जब Dogecoin ने एक पोस्ट डाला था, इन्होंने बोला था कि यार हम लोग एक सीईओ नया ढूंढ रहे हैं। तो इन्होंने एक पोल किया था जिसमें विटालिक का भी नाम था, एलन मस्क का भी नाम था, चार्ली ली का भी नाम था। तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा वोट करे गए थे एलन मस्क को, 49%। तो इसके रिवर्ट में एलन मस्क ने एक रिवर्ट किया, यहाँ पे मैसेज भेजा, ट्वीट किया था, Dogecoin might be my favourite currency, it's pretty cool. ये बात है 2019 की, और ये मैंने जो डेट देखी, ये पर्टिकुलर डेट पे 2x यानी कि डबल बेसिकली जो प्राइस था वो Dogecoin का हुआ था। इसके बाद मेन स्टार्ट हुआ 2021 से, जब एलन मस्क ने और ट्वीट शुरू करे मेन, पर उससे पहले जो सबसे ज़्यादा पॉपुलर था वो हुआ था 2020 का एलन मस्क का ये ट्वीट। ये बात है 18 जुलाई की। अगर आप प्राइस के बारे में बात करेंगे तो ये हम लोग इधर आ जाते हैं 18 जुलाई 2020, ये आप देख सकते हैं एक स्पाइक आया था इसके प्राइस में, ये था जनवरी का। आ, इससे पीछे अगर आप चलेंगे तो ये वो टाइम था जब Dogecoin के प्राइस में ये वाला जो एरिया है ना, ये वाला एरिया था जब एलन मस्क ने first officially individual Dogecoin का ट्वीट किया था, और इसके बाद उन्होंने लाइन यहाँ पे लगा दी। फ्रैंकली बोलो, Dogecoin की मेरी होल्डिंग पहले से है, पर वो एलन मस्क की वजह से नहीं थी, वो इसलिए था कि चलो एक एंटरटेनमेंट के लिए मीम कॉइन को अपने पोर्टफोलियो में रख लो, पर उसने जबरदस्त प्रॉफिट वहां पे दिया। इंपॉर्टेंट और सबसे बड़ा जो एलन मस्क ने अनाउंस किया था, जिसके बाद ये चीज तय थी कि ये एक डॉलर चला जाएगा, वो था एलन मस्क का ये अनाउंसमेंट। मैं बात कर रहा हूं अभी 2021 की, मई का ट्वीट था ये, और यहां पे इन्होंने बोला था कि जो स्पेसएक्स का जो मिशन है उनका, उसके लिए जो ट्रांजैक्शन होगा वो Dogecoin में होगा 2022 में। ये वो एक पर्टिकुलर न्यूज़ थी जिसने एक्चुअल में Dogecoin पे लोगों को और ज़्यादा ट्रस्ट दिखाया कि इतनी बड़ी चीज़ एलन मस्क यहाँ पे करने के लिए बोलो, और इसके बाद प्राइस में पंप हमें देखने को मिला। अगर आप तेरह 2021 के बारे में बात करेंगे तो ये अगर आप डेट देखेंगे, ये उसके आसपास का ही टाइम था जब ऑल टाइम हाई Dogecoin ने अपना यहाँ पे बनाया था।
ये तो रही छोटी मोटी इसकी हिस्ट्री पीछे की। Dogecoin की अगर हम लोग वॉलेट एड्रेस के बारे में बात करें तो ये भी माना जाता है कि जो सबसे ज़्यादा Dogecoin की होल्डिंग है, यानी कि जो 25% है वो एलन मस्क के हाथ में है। इसके बाद अगर आप बात करेंगे कि जो टोटल इक्यावन परसेंट की होल्डिंग है वो टॉप 15 एड्रेसेस के पास है। टोटल 70% की होल्डिंग 115 एड्रेसेस के पास है। तो एक चीज़ ये है कि कुछ स्पेसिफिक लोगों के हाथ में Dogecoin की बड़ी पावर है। अब ऑब्वियस सी बात है, ये एक डर हमेशा बना रहता है कि अगर उन्होंने सेल आउट कर दिया तो Dogecoin के सीधा एक एकदम से स्पाइक, जो शार्प डंप है वो Dogecoin के प्राइस में देखने को मिलेगा। अगर ये जो बड़े वेल्स हैं इन्होंने यहाँ पे अपनी होल्डिंग Dogecoin की जो सेल आउट कर दी। Dogecoin के बारे में क्या अच्छी चीज़ है, वो सबसे बड़ा पॉजिटिव पॉइंट है Dogecoin का, और वो है ये इंसान जिनका नाम है एलन मस्क। एलन मस्क आप जानते हैं दुनिया के सबसे ज़्यादा अमीर लोगों में से आते हैं। जब अगर आप वर्ल्ड लेवल पे बात करते हैं सबसे ज़्यादा टेक्नोलॉजी ड्रिवन इंसान कौन है, उसमें एलन मस्क का नाम आता है। जब से उन्होंने टेस्ला बनाई, उसके बाद स्पेस एक्स करा। और अगर आप एलन मस्क की हिस्ट्री भी पीछे की देखेंगे तो आपको समझ में यही आएगा कि अगर वो किसी चीज़ के पीछे पड़े हैं तो उसको उन्होंने उठाया है वहाँ पे। प्रॉब्लम Dogecoin की क्या है कि क्या एक एलन मस्क के भरोसे आप अपना इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, ये सबकी इंडिविजुअल कॉस्ट है। आप लोग जानते हैं मेरी भी अच्छी खासी Dogecoin की होल्डिंग है, पर उससे भी ज़्यादा और ऑल्ट और कॉइन है, जैसे कि बिटकॉइन है, इथीरियम है, बीएनबी है, जिसकी उससे ज़्यादा होल्डिंग है। लेकिन हाँ, doge की भी ठीक ठाक होल्डिंग रखी हुई है। बाय किया था, उससे पहले भी बाय करा था, एक रुपये से कम के प्राइस में बाय करा था, उसको सेल आउट किया, उसके बाद फिर यहाँ पे बाय करा। तो ओवरऑल अगर मैं बोलूँ तो अच्छा खासा प्रॉफिट है Dogecoin में अभी भी, प्राइस नीचे जाने के बाद भी। तो प्रॉब्लम सबसे बड़ी doge के साथ क्या है, वो है कि कोई बहुत बड़ा यूज केस नहीं है। अपनी ब्लॉकचेन ला रहे हैं, प्रोजेक्ट अपने वो यहाँ पे बना रहे हैं, लेकिन यूज केस इन सब के बाद भी कोई बहुत ज़्यादा नहीं है। फिलहाल एज अ पेमेंट मीडियम यहाँ पे यूज करने के बारे में बात हो रही है doge को। सोशल पे बहुत एक्टिव है, रेडिट पे स्पेशली कम्युनिटी बहुत एक्टिव है Dogecoin के बारे में जब हम लोग बात करते हैं। इंपॉर्टेंट चीज पे आते हैं गाइज, और वो ये है कि क्या Dogecoin का प्राइस एक डॉलर जा सकता है। एक और चीज, इससे पहले भी मैं एक और बात बोलना चाहूंगा, क्योंकि बहुत सारे लोगों का बोलना है कि Dogecoin सर्वाइव नहीं कर पाएगा। देखिए, इस चीज के बारे में क्लियर कट बोलना चाहूंगा, सर्वाइव मार्केट कर पाएगा। अगर आप Dogecoin के बारे में बात करें तो 2013 से Dogecoin मार्केट में है, लेकिन वो बात ऑब्वियस ही है कि पंप जो स्टार्ट हुआ था वो इसका ये लेवल से स्टार्ट हुआ था, जो कि आपके 21 की बात है जब बीटीसी ने अपने ऑल टाइम हाई जिस साल में बनाया था।
सर्वाइव कर पाएगा। बहुत सारे मार्केट Dogecoin ने सर्वाइव करे हैं, तेरह से अब तक बहुत क्रैश आए हैं, वो Dogecoin ने सर्वाइव करे हैं, तो वो सर्वाइव का प्रॉब्लम Dogecoin का नहीं है। पर हाँ, एक इंसान के भरोसे क्या आप अपना इन्वेस्टमेंट लगाएंगे नहीं लगाएंगे, वो इंडिविजुअल कॉस्ट यहाँ पे या इंडिविजुअल कॉल जो है आपकी हो सकती है। प्राइस प्रिडिक्शन के बारे में बात करें गाइस, तो Dogecoin एक रुपये जाएगा, एक डॉलर जाएगा नहीं जाएगा 2023 में। Dogecoin एक ऐसा कॉइन है जिसके बारे में कोई भी नहीं बता सकता, और उसके पीछे का सबसे बड़ा रीज़न ये है कि अगर एलन मस्क ने कुछ भी अनाउंसमेंट Dogecoin का बड़ा कर दिया, टेस्ला बाय या कुछ भी ऐसा आने वाले टाइम में, तो एक प्राइस में पंप आपको देखने को मिल सकता है। पर एक डॉलर 2023 में मेरे ख्याल से मुश्किल रहेगा Dogecoin के लिए, या फिर आप बोल सकते हैं कि आसान नहीं है। हाँ, एलन मस्क के अपडेट आते हैं, Dogecoin के प्राइस में पंप मिलता है, लेकिन सबसे बड़ा प्रॉब्लम यह है कि वो पंप को अगर आपको बचा के रखना है तो आपके इकोसिस्टम में डेवलपमेंट होते रहने चाहिए। क्या Dogecoin एक डॉ-, एक डॉलर, अ, यहाँ पे चला जाएगा? चला जाएगा, मुझे नहीं लगता नहीं जा सकता, जा सकता है। कई क्वेश्चन आएंगे अभी सप्लाई को लेके कि इसकी तो सप्लाई है, कॉइन मिंटेड होते रह रहे हैं, कैसे जाएगा। लेकिन आने वाले टाइम में जब क्रिप्टो का अडॉप्शन बढ़ेगा तो Dogecoin का प्राइस मुझे उम्मीद है जाएगा, और एलन मस्क Dogecoin को नहीं छोड़ेंगे, क्योंकि आपको ये समझनी पड़ेगी कि ये चीज़ें ईगो से रिलेटेड होती हैं, और अगर कोई इस लेवल पे है जहाँ पे डॉज, जहाँ पे एलन मस्क है, तो उनके लिए उनकी ईगो से बड़ी कोई चीज़ नहीं है, क्योंकि Dogecoin क्रैश होता है तो उनके ऊपर बात आ जाती, आ जाएगी आने वाले टाइम में कि आपको तो डॉज फादर कहा जाता था, आप दिन भर Dogecoin के ट्वीट करते रहते तो क्रैश कैसे हो गया या नहीं गया, ऐसा हो गया, तो वो मुझे नहीं लगता होगा। पर हाँ, कभी जाएगा वो एक यहाँ पे इंटरेस्टिंग क्वेश्चन हो सकता है। इंपॉर्टेंट इस साल नेक्स्ट ईयर Dogecoin से जो मेरी एक्सपेक्टेशन है, एटलीस्ट जो मुझे लगता है कि हाँ यार इतना तो चला जाएगा। अगेन कल हमने शिबा इनू का वीडियो किया था, वहां पे भी मैंने आप लोगों को एक चीज़ बोली थी <clears throat> वो ये थी कि किसी भी कॉइन का प्राइस अगर हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं 2023 में, उसके लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है और वो ये है कि बीटीसी को यहाँ से बाहर निकलना पड़ेगा। अगर बिटकॉइन के प्राइस ने 50,000 का लेवल 2023 में देखा तो मेरा Dogecoin से एक्सपेक्टेशन एटलीस्ट ये लेवल को ब्रेक करने का है, जो कि है 0.34950 का। ये वाला लेवल मुझे उम्मीद है कि Dogecoin यहाँ पे तोड़ देगा, क्योंकि अगर हम लोग बात करें करंट लेवल से, पहला रेजिस्टेंस बैठा है 0.09 पे, फिर है 0.172 पे, फिर है 0.21 पे और उसके बाद है 0.34 पे। तो मुझे ये वाला लेवल ज़रूर Dogecoin का लगता है कि अगर 50,000 बीटीसी ने बनाया नेक्स्ट ईयर तो Dogecoin के प्राइस में आपको ये वाले लेवल तक आने के आसार है। अगर इस लेवल तक भी हम लोग यहाँ पे प्राइस के बारे में बात करें तो भी Dogecoin को ये आप देख सकते हैं, तो भी इसे करीब करीब 351% का पंप करना पड़ेगा, जो कि मुझे नहीं लगता बहुत बड़ी चीज़ है Dogecoin के लिए। एलन मस्क ने अगर कुछ माहौल बनाया और ट्वीट करे इधर तो इसका प्राइस रॉकेट की तरह पहुंच जाएगा। अगला क्वेश्चन कि क्या Dogecoin को अपने पोर्टफोलियो में रखना चाहिए? मेरा मानना है रखना चाहिए Dogecoin को, पर हाँ ये आपको समझना पड़ेगा कि Dogecoin को आप कितनी क्वांटिटी में रखेंगे। देखिए doge और शिबा ये दो तरीके से चलते हैं, या तो लाइफ बर्बाद कर देंगे या फिर लाइफ बदल देंगे। अभी आपका कॉल है कि क्या आप इतने अमाउंट में खरीद सकते हो। मीम कॉइन मेरा मानना यह है कि आपके पोर्टफोलियो का, सारे मीम कॉइन मिला के अगर मैं बोलूं, मेरा मानना है कि आपके पोर्टफोलियो का 5-6% से ज़्यादा नहीं होना चाहिए लॉन्ग रन पे। जब मार्केट रिकवर करेगा वो टाइम भी आप कुछ भी खरीदोगे उसका प्राइस पंप हो जाएगा। लेकिन ये जो मार्केट चल रहा है, बियर मार्केट जो चल रहा है, यहाँ पे एक्चुअल में समझ में आता है कि मीम कॉइन कितना होना चाहिए और बिटकॉइन और इथीरियम जैसे जो बड़े ऑल्ट कॉइन है वो कितने हमारे पोर्टफोलियो में यहाँ पे होने चाहिए। इन शॉर्ट Doge वो कॉइन है, आप गालियाँ दें, आप पसंद करें, लेकिन एक चीज़ ज़रूर है, वो ये है कि आपके दिमाग में हमेशा रहेगा। जैसे शिबा इनु आपके दिमाग में है, वैसे ही Dogecoin भी आपके दिमाग में हमेशा रहेगा। तो ये था गाइस Dogecoin के बारे में मेरा मानना। पर हाँ, एक डॉलर मैं पक्का वेट कर रहा हूँ और जब भी मेरी जितनी होल्डिंग है मैं उसी टाइम पे निकालने का मेरा अभी के डेट में प्लान है कि जब इसका प्राइस एक डॉलर जाएगा कि एक अच्छा खासा अमाउंट Dogecoin के प्राइस से मैं गेन करूँ। वो बिटकॉइन की ऑल टाइम हाई हाविंग के एक साल बाद 25 में होगा, 24 में होगा, जब भी होगा, पर हाँ मैं पर्सनली होल्ड करता हूँ Dogecoin को। एक और रीज़न मैं आपको बताना चाहूँगा कि तो जितनी मेरी Dogecoin की होल्डिंग है वो बहुत कम अमाउंट से है, क्योंकि Dogecoin को बहुत कम प्राइस में लेके हाई प्राइस में बेचा, उसके बाद फिर से बाई करा, तो जिस प्राइस से प्रॉफिट लिया था उसी प्राइस से मैंने Dogecoin को बाई करा है। तो इसलिए मेरा पैसा बहुत ज़्यादा Dogecoin पे लगा नहीं है, पर हाँ वो प्रॉफिट वाला है, वो अपनी जेब से डाला हुआ पैसा नहीं है। तो प्रॉफिट वाले में आपको फ़र्क नहीं पड़ता, उसी कॉइन से आपने लगाया था, उसी कॉइन पे आपने दोबारा लगा दिया। प्राइस वाइज बात बोलूँ तो करीब मैंने वो टाइम पे इक्यावन हज़ार Dogecoin खरीदे थे, जिसके लिए मैंने करीब बारह हज़ार यूएसडीटी पे करे थे, पर वो बारह हज़ार यूएसडीटी Doge से ही कमाए थे और Doge पे ही लगा दिए। तो इसीलिए मुझे बहुत ज़्यादा उसकी टेंशन नहीं है, वहीं से कमा के वहीं लगाने। पर हाँ, आपको अगर इतने बड़े क्वांटिटी पे लगाना है तो थोड़ा सोच के लगाएं यहाँ पे कि आपको एक आदमी के भरोसे लगा रहे हैं या नहीं लगा रहे हैं। मैं रिस्क लेने को तैयार हूँ क्योंकि बहुत सारे रिस्क पहले भी लिए हैं और अगेन जैसा मैंने पहले बोला, अर्निंग वाले को ही दोबारा यहाँ पे लगाया है और वो लगाया फ्रैंक फ्रैंकली एक ही चीज़ के भरोसे है और वो है एलन मस्क के भरोसे। और Dogecoin में कोई बहुत ज़्यादा ऐसा डेवलपमेंट फिलहाल के लिए नहीं हो रहा है। तो अगर आपको एलन मस्क पे भरोसा है आप रुपए लगा सकते हैं, नहीं है नहीं लगा सकते, आपका इंडिविजुअल चॉइस है यहाँ पे।
तो ये था गाइस वीडियो Dogecoin के बारे में। आप लोगों के क्या ओपिनियन है, आप लोगों की कितनी होल्डिंग है, शेयर करना चाहें तो ज़रूर एक बार कमेंट बॉक्स में बताइएगा। वीडियो फ्रेंड पसंद आया इसको लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल में अगर आप नए हैं, फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं, जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और सारे रेगुलर अपडेट्स के लिए टेलीग्राम का चैनल ज्वाइन नहीं करा है तो जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। Thank you friends.